नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सबी दोस्तों आज मैं आया हूँ MIA इंडिस्ट्री एरिय पढ़ता है जो अलवर राजिस्थान के अंदर तो आज आपको यहां का एक ब्लॉग बना के आपको दिखाते हैं यहां पर काम आप डूंड सकते हो और कौन-कौन से फैक्टरी हैं ज उसके नमर आप आ सकते हैं सोमवार को एंट्री रहती है और आधारकाड और अपनी मार्शीत या आईटाई वगेरा का जो डिप्लोमा होता है अपना वो लेकर आ सकते हैं और आठ घंटे की जोब हैं आपर आठ नौजार आराम से मिल जाते हैं कोई दिक्कत वाली बात नही कर सकते हैं और हमारे पीछे यह कौट संघ कंपनी आप देख सकते हैं यह कौट संघ 2 में कर के दिखा देते है तो प्र चंठ से अट आह सकते हैं इसमें भी साथ-जार रूपके आराम से इंच गंटे और और एक चोटा सा विलोग आपको बनाकर दिखाएंगे बैक कंử से त तो चलते हैं जाइज और भी लोग बनाते हैं, आप देख सकते हो, साब में ये फूरा इंडुटरी एरिया है, जो माई ये इसके अंदर गुभा हो, इधर मैट्सो के लिए रास्ता जा रहा है, तो आप चलते हैं मैट्सो के तरफ आप देख से हैं, ये हैवल्स कंपणी, ये इसका मैन गेट है और इधर फुड़ फार्क की तरफ चलते हैं ये फुड़ पार्क लिए रास्ता जा रहा है इधर को जो मिड़े मील का खाना जाता है बच्छों के लिए तो वो खाना इधर जाता है ये बियर फैक्टरी है जिसमें काल बर्स बियर बनती है तो ये फिलांट आप चलते हैं सामने इधर जो रस्ता जा रहा है इधर फुड़ फार्क की तरफ ही रस्ता जा रहा है इधर फुड़ फार्क के जो मिड़े मील होती है बच्छों के लिए खाना जाता है इसकुलों में वो कंपनी भी यहीं पर है इसमें से खाना बनकर बच्छों के लिए ज जा रहा है आप देख सकते हों त्रक खड़ हुए है तो सामान लेने के लिए आए है लोडिंग अन्लोडिंग के काम के लिए इधर देखे यह मैंन गेट इसका फाल बुर्ट का पीछे का गेट तो इधर चलते हैं सामने को दिखाते हैं वेल्स का जो राष्टा है वेल्स का आगे से जा रहा है मैट Bigger के लिए और इसी फए सहू का लीक लेंड पड़ती है, तो वह भी आपको दिखाते है आगे चल कर रास्ता सीधा चलना है आइछ सीधे चलने के बाद राइ और लेफट हैंड की तरफ दूरास्ते जा रहे हैं टो आप देखसे तो यह असो का लिदेंड के लिए रस्ता जारा यह असो खाली लेंड़ा है यह ंसर्म मीशन देख सकते हैं इसमें पुए सब्जी का परसाद दिया जा रहा है तो चलते हैं बंडारे का आनंद लेते हैं और एंजुआई देखिए और इधर का नजारा देखिए आप हैवल्स का दूसरा गेट है मैंड गेट उसको दिखाते हैं भी आपको उफर क्या सुहाना मौसम है क्या बादल है च अब भी सामने का नजारा आप यह देखिए काफी अर्याल यह वर्सात होने के बाद हरा बरा मौसम हो गया है इस लिए यह मैंगेट है काफी देख सकते हो फाइन लें लें मैंगेट देखिए यह मैंगेट है अब चलते हैं आगे की तरह पोर नजारा दिखाते हैं कुछ नजारा काफी अच्छा वियू है और फिर वापिस से यह मैंगेट होटल है उसके तरह पारही अलवर जा रहा है तो अलवर के लिए रस्ता है तो आप देख सेथे तो यह अजारा और मैंने बाइक से पुड़ा एमाई के अंदर विजिट किया है जो भी आप देख सेथे हो काफी अच्छा वो है यह देखिए इधर की तरफ आसो का ली लैंड लिखा हुआ है आपने यह भी देख लिए इसका पिछी का गेट है यह बी और यह हां एसरी काफी अच्छा रहा नजा रहे हैmen भर गावी से और अब चलते हैं इदर को आते हैं जो मार्वैवल फैक्टरिया होती है मारवन फेक्टरों का नजा आपको इदर देखने को मिलेगा मारवल फैक्टरों को सामने से आप गुजरेंगे अपन यह सार्मारवर और यहां से काफी अच्छा विए अलोबर से पंदरे किलोमेटर के दोरी पर यह इस्तित है अभी आपको दिखाते हैं मारवल फैक्टर का विन नजार है काफी अच्छा विवा रहा है सामने का और हर्याली हो चीति है यह देखिए बैक से चल रहे हैं और इधर का व्यूव और इधर अब आती है मारवल फैक्टर यह सब मारवल भी दिखाय दे रहा होगा यह माई एक अंदर यह फैक्टर रही तो वीडियो कैसा लागा हमें कमेंट्स करके जरूर बता दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो